आसान है करना प्रधान मंत्री की आलोचना, मुख्यमंत्री की करना उससे थोड़ा मुश्कित, विधायत की आलोचना में खतरा जरूर है, लेकिन ग्राम प्रधान के मामले में तो पिटाई होना तैर, अमेजन के वरशावणों की चिन्ता करना कूल है, हिमाले के ग्लेशियरों पर बहस खड़ी करना थोड़ा मेहनर का काम, बड़े पावर प्लांट का विरोध करना एक्टिविजम तो है, जिसमें पैसे भी बन सकते हैं, लेकिन पास की नदी से रेत बजरी भरते हुए ट्रैक् अब आप सोचेंगे कि एक कविता क्यों पढ़नी पढ़ लेई है, देश में घटना हूँ, जो देश के लिए अच्छी नहीं है, देश के आने वाली पिड़ी के लिए भी अच्छी नहीं है, लेकिन अफसोस जो होना था वो हो गया, घटना नहीं भी नहीं है, अब तक बारे में जरूर सुन चुके होगे। ऐसी घटनाएं हेडलाइन बनने के लिए ही जन्मती हैं और इनका अंत किसी ना किसी की जान के साथ ही होता है। शनिवार 27 सुलाई शाम के सार बज़ रहे थे। डिली के ओर राजे नगर में बारिश होड़ी थी। इसी इलाके में राव आईस स्टेडी सेंटर नाम का कोचिंग इंस्ट्यूट था। कोचिंग के विशाल का इमारत के बेस्पेंड में एक लाइब्रेरी थी। बारिश के दोणान लाइब्रेरी में पानी बरने लगा। महस्त तीन-चार मिनट में 10 से 12 फेट पानी बर गया। जब लाइब्रेरी में पानी बरना शुरू हुआ तब लगवत 30 बच्चे वहां मजूद थे। मौसम विवाग में भी इस दिन 27 बारिश की चेतावनी जाई थी। पानी का बहाव और भराव इतना तेज था कि बच्चों को बाहर निकलने में भी डिक्कत हो रही थी। काफ प्रदर्शन से न्याय समिश्चित होता है या नहीं पता नहीं पर पहले जान लेते हैं उन तीन लोगों को जो अभिवस्था और लापरवाही की भेंग चड़े। 25 साल की श्रिया यादव यूपी के मेडिकर नगर की रहने वाली थी। 2014 की शुरुवात में धी दिल्ली शुक्त होई थी। उसके जीवन का एक ही लक्ष था। UBSC क्रेंटर इसके लिए अपरेल 2024 नोस ने राव आईयस जॉइंग किया था। उसके पास सेंडिकल्चर में BSC की डेरी भी थी। पिता मेडिकर नगर में डेरी शॉप चलाते हैं। उन्हें रेटना की बारे में न्यूस चैनल से ही पता लगा। नकोचींग वालों ने सूचना दी पर नहीं कुलिस वालों ने कुछ बताया। पुलिस में तो श्रया के चाचा को उसके अंतिम दर्शन के लिए भी साफ मना कर दिया था। मरने वालों में दूसरी लड़की थी 25 साल की तान्या सुन। तिलंगाना के सिकंद्राबाद की रहने वाली। उसकी पढ़ाई दिल्य विश्रजाले के महराजा अग्रिसेन कॉलेज से भूई थी। मई 2024 में उसने राव आईस में दाखला लिया था। तान्या के पिता तिलंगाना की माइनिंग फर्म में काम करते थे। उसका परिवाद मूर लूप से बिहार के औरंगावाद का रहने वाला है। वो स्मॉर्टम के बाद तान्या का शब अंतिम संसकार के लिए औरंगावादी भीजा गया। फिर आता है थाइस साल का नेविंड डाल्विन। केरल के अनाकुलम का रहने वाला नेविंड दिसंबर 2023 से दिली में रह रहा था। वो दिली के पटे नगर में रहता था। कोचिंग की लैब्रेरी में पढ़ने गया था। UPSC की तैयारी के साथ साथ वो JNU से PSD भीखर रहा था। हमारा देश नायक मोड में तब तक नहीं आता जब तक घटना पड़ी नहीं होती। क्या है कि 140 क्रोण की आबादी वाले देश में चंद लोग गुजर गए तो किसे ही हमा लगती है। इस केस में भी वही हुआ। तीन जाने चली गए। उसके बाद दिल्ली सरकार से लेकर दिल्ली नगर निगम और दिल्ली पुलिस सब एक्शन मोड में आ गए। घटना के समन्द में क्रिमिनल केस भी रजिस्टर किया गया। तकाल पुभाव से कुछ भी अफ़तारी भी हुई। डिल्ली पुलिस और दिल्ली नगर निगम ने जॉइन्ट ऑपरेशन के तहट कुछ 19 कोचिंग सेंटर्स को सिंग कर दिया। दिल्ली के उपरा जपाल भी के सक्सेना ने मृत्कों के परिजनों के लिए 10 लाग रुपए के मुआपजे का एलान भी कर दिया। जूनियर इंजिनियर को बरखास और असिस्टेंट इंजिनियर को सस्पेंड कर दिया। यहां दो सवाल आते हैं। क्या 10 लाग के मुआपजे से जाने वाली वापस आ सकते हैं। जिन दो इंजिनियर्स पर कारवाई थी। क्या घटना के लिए सिर्फ वहीं समयदार थे। घटना पर बहुत कुछ हो चुका है। नेता सक्रिय हो गये। विधायक, मेयर, राजसवास आंसद, लोकसवास आंसद और राजपाल तक आगे। अधिकारी घटे हुए हैं। छाक्रों को अश्वासन दे रहे हैं। सब कुछ हो गया सिवाए न्याय के। न्याय नहीं दिली पुलिस और NDRF के लोगों ने चात्रों को निकालने के लिए रस्क्यू ऑपरेशन चला है। वही कई घंटों तक चला। रस्क्यू ऑपरेशन के लिए डाइवर्स की मदद लीए। सिर्फ इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि इस्थिती कितनी भयावा हो प्रदर्शन कर रहे शात्रों का कहना था कि लाइब्रेरी तो छोड़िये। दिली के कई इलाकों में तो PG भी बेस्मेंट में होते हैं। इसके लावा बारिश का अलर्ट था, मौनसून का समय था, फिर भी काफी समय से नालों की सपाई नहीं कराए नहीं थी। बेस्मेंट में लाइब्रेरी होना तो फिर भी आधा सच है। पूरा सच यह है कि दिली के अलग-अलग इलाकों में 80-90 प्रत्शत लाइब्रेरी बेस्मेंट में मौजून है। ऐसा मैं नहीं वहां पढ़ने वाले च्छात्रों नहीं करा। प्रदर्शन करने वाले च्छात्र मरने वा यह सवाल और यह आरोग बहर गंबीर हो जाता है कि क्या मरने वाले छात्रों की संख्या तीन ही है यहां से शुरू होता है मुद्दे का सबसे निर्थक पहले हम क्या सोचते हैं क्योंकि इस देश में सोचने या कहने से कुछ बदलता नहीं है हां कुछ दिर के लिए ठीक जरूर होता है पर बहतर ही सुनिश्यत नहीं होती एक मेरिया समों सबाब करते हुए एक लड़की ने एक सेल्फ रेलाइजेशन और सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन वाली बात करी उसने एथिक्स की क्लास में पूछा क्या ये एथिकल है कि क्लास में सिर्फ एक ही एजिट हो इस सवाल की तर्स पर और भी प्रश्न बनते हैं क्या ये एतिकल है कि लाब्रेरी बेस्मेंट में होनी चाहिए क्या ये एथिकल है कि मौनसून में भी लादों की सफाई न कीजाए क्या ये एतिकल है कि तीन बच्चे अधवस्था की बेड चप जाए 25 और 28 साल के सज़्जणोν को बच्चा कहना भी उचित नहीं है पर मानपता का भाव इनी शब्दों की गुनियाद पर टिका है लेकिन मानपता भी ऐसी घठनाओं के दर्वाजें पर अपना दम तोड़ देती है मानपता होती तो वो तीन बच्चे भी होते जो हमारे बीच नहीं है मानवता नहीं है इसलिए वो तीन बच्चे भी नहीं है जो जीवन में अच्छा कर सकते थे हमारे और आपके लिए तो देखना और सुनना सरल है जिन अभिवावकों ने अपने बच्चों को खोया उनके लिए स्कृति कितनी टैनी होगी उन पर क्या भीत रही होगी उनके लिए समय कितना कटिन होगा सबसे जादा हास्यास्पद है आजशेश प्रदर्शन कर रहे हैं नारे अधा रहे हैं जस्टिस जस्टिस चिल्ला रहे हैं पर गुरुजन प्रदर्शन स्थलों से नदारग हैं जितने नदारग उतने ही मौन वही कुझ वांतरिक्ष पर बात करते हैं धरन समाज और राजनी की पर राय पेश करते हैं किस नेता में सीम और किस नेता में प्यम बनने की संभावना नजर आती है यह भी बताते हैं कि कब उनका पहला शूट आउट हुआ बाहुबली, भौकाल, कट्टा और वम उनके प्रवचनों के मुझे किरदार होते हैं प्रीन, शॉट्स, इंटर्व्यूज और पॉड्कास्ट में नजर आने वाले हर विशेशेशा के ऐसे मांतन गुर्जन कहां हैं कहां है उनके प्रतिरोधी वक्तव हैं, कहां है उनकी बेंगात्मक शैली और तल्ग टिपड़ी छातर जानना चाहते हैं कि हर मुद्दे पर सदावाहार पेड़ों की तरद फर रूपी ग्यान देने वाले अद्भुत गुर्जन कहां हैं जिन्होंने घटना पर दोजार शब्द कहें, उनके लहजे में इतनी उदासीमता क्यों हैं तीन लोगों की मौत के लिए सरकार, प्रशासन और कोचिन संस्थान सब जिम्मेदार हैं लेकिन इस देश में जिम्मेदारी लेने का चलन कभी रहा ही यहां जिम्मेदारी दी जाती है, लेने के लाम पर सब मुख बधर हो जाते हैं यही इस देश और समाज की वास्तविक्ता है, जिने जाना था, वे चले नहीं गए, भेज दियेगे चंदरोस प्रदर्शन चलेगा, लोग चीख चीख कर अपने गले के साथ नाइंसाफी करेंगे पुलिस का अत्याचास आएंगे, मादा पिता आसू बहाएंगे सब कुछ हो जाएगा सिवाए इंसाफ के देश में वही सबसे मुश्किल है, बच्चों को वही नहीं मिलेगा मिलेगा तो सिर्फ मुआवजा और आश्वासन